जे माता दी बहुत स्वागत है राशिफल पंचांग में तो चलिए जानते हैं 27 अगस्त 2024 मकर दैनिक राशिफल के बारे में राशिफल जानने से पहले जानते हैं आज का दैनिक पंचांग बहतरुबद माह कृष्णि पक्ष की नवमी तिती मंगलवार का दिन रोहिनी नक्षत्र में चंद्रमा के प्रभाव से दिन प्रारम होगा दोपहर तीन मच कर 38 मिनिट के बाद मिर्क शिरा नक्षत्र प्रारम हो जाएगा हरशन नाम का योग बन रहा है जो रात 8 अट मिजे तक रहेगा उसके बाद वजर योग प्रारम हो जाएगा तो चंद्रमाप्रिहस्पती के साथ विरशब राशी में गोचर कर रहे हैं सूरिय सिंग राशी में गोचर कर रहे हैं अब जीत मुरत 27 अगस्त को सुबह 11.57 से लेकर दुपहर 12.48 तक रहेगा राहुकाल का समय दुपहर 3.35 मिनट से लेकर शाम 5.00 बच कर 11.00 तक रहेगा आज कारियों की चुनोतियां बढ़ सकती हैं नए चैलेंजिंग तास्क आपको मिल सकते हैं आज जिम्मदारियां बढ़ेंगी जिसके कारण थोड़ा तनाव भी हो सकता है आज नोकी करने वाले जातकों के लिए दिन अच्छा है कारियों प्रदर्शन आपका बहतर बना रहेगा आज आज आपका व्यक्तित प्रभाव शाली रहेगा आपने विश्वास के साथ दिन की शुरुवात करेंगे अज लंबित कारियों को गती देंगे मतवपुन लक्ष पर फोकस बढ़ेगा आज इंपोर्ट इक्सपोर्ट का काम करने वाले जातकों के लिए दिन अच्छा है कोई बड़ा ओडर आपको मिल सकता है जो लोग व्यापारी हैं अगर आप कोई नया बिजनेस करना चाहते हैं नए पार्टनर्शिप में आपको नया बिजनेस से करने का मौका मिल सकता है अगर आप किसी नए काम में इंवेस्टमेंट करना चाहते हैं तो दिन आपके लिए अच्छा लएगा जो लोग बरतन का या फिर कपड़े का व्यापार करते हैं आज आज आपके कारोबार में ब्रिधी देखने को मिल सकता है अच्छी कमाई आपकी होगी आज स्थिति आपकी कामदंदे के मामले में अच्छी रहने वाली है आज कोई पुराना पेमेंट आपको मिल सकता है आर्थिक मामलों में आज दिन अच्छा रहने वाला आर्थिक स्थिती आपकी पहले से मजबूत रहेगी हलाकि पैसों के लिए इन दिन करते समय आपको सावधान रहना होगा मकर आशी वालो आज आर्थिक मामलों में कुछ लोगों को कर्ज चुकाने में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है किसी भी तरह का कोई financial risk लेने से आज बचेंगे आर्थिक प्रयासों में तेजी देखने को मिल सकता है ग्रियस्त जीवन के बात करें आज घर में धार्मिक माहौल बना रहेगा भावनातमक मामलों में बहतर बने रहेगा आत्मे विश्वास आपका बढ़ेगा आज रिष्टों में मजबूती देखने को मिल सकता है सम्मंदों पर जोर देंगे आज घर परिवार में खुशी का माहौल रहेगा आज परिवार में किसी जदस्य से कोई शुप समाचार भी मिल सकता है स्टुडेंट्स के बात करें आज परिक्षा में परदर्शन आपका बहतर रहेगा जो लोग विदेश जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं आज कुछ रुकावटें उनके काम में आ सकती है स्वास्त वैसे आपका अच्छा रहेगा हलाकि काम का लोड बढ़ने से थोड़ा तनाव हो सकता है ऐसे में योग व्यायाम अपने दिंचरिया में शामिन जरू करें मेडिटेशन करें इससे आपको लाव होगा भाग्यांक आपके लिए तीन है भाग्यशाली रंग लाल